सागर में 14 एकड़ में लगभग 100 करोड़ की लागत से संत शिरोमणि रविदास महाराज का भव्य मंदिर और स्मारक बनने जा रहा है। इसे लेकर पांच अलग अलग स्थानों से निकली हुई यात्राएं 12 अगस्त को सागर पहुंचेंगी, जिसमें से आज श्योपुर से प्रारंभ होकर सागर के लिए जा रही संत शिरोमणि श्री रविदास मंदिर निर्माण समरसता यात्रा आज कोलारस गोपाल जी गार्डन पहुंची, जहां जनसंवाद कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें पूर्व विधायक महेंद्र सिंह यादव एवं सभी बीजेपी कार्यकर्ताओं ने उपस्थित होकर स्वागत किया। आपको बता दें कि सागर में बन रहे 100 करोड़ की लागत से संत शिरोमणि रविदास महाराज के भव्य मंदिर में भव्य स्मारक नागर शैली में बनाया जाएगा, जिसमें संत रविदास के दोहे और शिक्षाएं उकेरी जाएंगी। स्मारक में चार गैलरी होंगी। प्रथम गैलरी में संत रविदास का जीवन, दूसरी में इंटरप्रिटेशन सेंटर, तीसरी में उनका दर्शन, रविदासियों पंथ की शिक्षाएं, चौथी गैलरी में उनका काव्य, साहित्य, लाइब्रेरी और संगत हॉल होगा। स्मारक के पास ही जलकुंड, भक्त निवास और भोजनशाला भी बनाई जाएगी।